हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका हमारे आज के रेसिपी वीडियो पे। और आज हम आपके लिए कुछ खास तरीके से मसाला Baigan ki sabji को बनाने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी किए हम इस रेसिपी को आपको बनाकर दिखाते हैं। इसे बनाने के लिए बैगन को हमने दो हिस्सों में बड़े-बड़े टुकड़े किए हैं और बैगन के साथ मिक्स करने के लिए हमने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं और इसे भी हमने थोड़े बड़े-बड़े आकार में ही काटा है। तो अब हम एक कढ़ाई पर चार बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है और जब तक कि ऑयल हमारा गर्म होता है तब तक हम कुछ खड़े मसालों को निकाल कर रखते हैं। तो यहाँ पर हम ले रहे हैं आधी छोटी चम्मच मेथी दाने, आधी छोटी चम्मच सौंफ, आधी छोटी चम्मच से भी कम थोड़ी सी कलौंजी लेंगे, एक छोटी चम्मच अजवाइन, थोड़ी सी मात्रा में सरसों के दाने हैं और एक पिंच हींग। अब इन मसालों को तेल गर्म हो चुका है तो इस पर हम डाल देंगे। साथ में दो तेज़पत्तों को डालेंगे। अब कुछ सेकंड्स बाद इसमें हम दो मीडियम साइज़ के पतले कटे हुए प्याज को डालेंगे। चम्मच से चला लेंगे एक दो बार इसे और फिर हम इसमें कटे हुए आलू को डालेंगे। अब इसे हम थोड़ी देर फ्राई करेंगे। तो जब तक कि हमारा प्याज अच्छी तरह से पककर इसमें गोल्डन ब्राउन टाइप से कलर नहीं आ जाते तब तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। दो तीन मिनट फ्राई करने पर प्याज बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुकी है। तो अब हम गैस की फ्लेम को एकदम लो कर लेंगे और एक दो बार चम्मच से चलाकर इसमें हम एक मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर को डालेंगे। एक बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है, इसे भी ऐड करते हैं हम। एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर है, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए डालेंगे और एक छोटी चम्मच या अपने स्वाद अनुसार नमक ऐड करें। अब इन मसालों को हम लो फ्लेम रखते हुए दो से तीन मिनट हल्के हल्के चम्मच से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। गैस के फ्लेम को बिल्कुल कम किया हुआ है, जिससे हमारे मसाले जो हैं वो बिना जले आसानी से हम इसे मिक्स कर सकें।
अब हमने मसालों को बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब इसमें हम एक गिलास पानी ऐड करेंगे। गैस के फ्लेम को हाई कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से मसालों के साथ में मिक्स करेंगे। थोड़ी देर के बाद और एक गिलास पानी डालेंगे, मिक्स कर लेंगे इसे भी और थोड़ा सा इसे उबलने देंगे हम। तो अब ये उबलने लगा है, इसमें कटे हुए बैगन को डालेंगे। चम्मच से एडजस्ट कर लेते हैं थोड़ा सा और फिर हम कढ़ाई को कवर करके पाँच मिनट तक पकाएंगे। तो चलिए कवर करते हैं इसे और गैस के फ्लेम को हम मीडियम पर रख लेंगे। पाँच मिनट के बाद कवर को ओपन करेंगे। अभी बैगन को हम हल्के हल्के चम्मच से चलाते हुए एडजस्ट कर रहे हैं, जिससे बैगन जो है वो हमारे सही से पक सकें। अभी तो पाँच मिनट में ये थोड़े से बस नरम ही हुए हैं, अभी हमें इसे और भी पकाना होगा। तो इसे फिर से कवर कर देते हैं और दस मिनट के बाद जब इसके कवर को हटाएंगे तो हमारी सब्ज़ी कंप्लीट बन चुकी है। बैगन भी अच्छे से पक चुके हैं, कलर भी बढ़िया आ गई है। अब बस एक दो बार इसे चम्मच से चलाकर इसमें हम बारीक कटे हुए धनिया के पत्तों को डाल देंगे और इसे सब्जी के साथ में मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, मसाला बैगन की रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताएं। साथ ही साथ वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दें और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे सब्सक्राइब करें।